लहंगा लखनवा 2 जी हाँ कब रिलीज हो रहा है कब इसकी शूटिंग हो रही है क्या है बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं लहंगा लखनवा के समय जो कॉंट्रोवर्सी हुई थी इन दो सिंगरों के बीच खेसारी और रितेश के बीच अब वो कॉंट्रोवर्सी पूरी तरह से सलट गई है और इसे सिल्टाया किसी और ने नहीं बलकि पावस्टार पवन सिंग ने है जी हाँ इन रितेश और खेसारी के बीच जितनी भी गलत फहमिया थी उसे दूर कर लिया है इन दोनोंने और लंडन से आते वक्त लंडन से ये सभी स्टार एक साथ आए हैं इंडिया सभी को पता है लंडन से आते वक्त इन्होंने अपनी सारी गलत फहमियों को दूर किया और अब लहंगा लखनुवा टू जो आएगा इस पर सिर्फ और सिर्फ खेसारी का ही हक होगा जी हाँ इस बात की पूरी अर आपको यह बिता दे कि इस गाने के लिए खेसारी ने तैयारी भी कर ली है खेसारी इस गाने पर जरूर काम करेंगे और वो भी जनवरी में जन्वरी में खेसारी लाल यादो इस गाने पे काम करेंगे और ये गाना जल्द ही आएगा साथ ही इस गाने के जो बोल होंगे वो लहंगा लखनुवा से मिलते जुलते होंगे और एक और बात इस गाने को अखिलेश कश्यप नहीं लिखेंगे जी हाँ इस गाने को कोई और लिखेगा इसकी पुस्ट्री हम जल्दे आपको कर देंगे साथ ही जो लोग लहंगा लखनुवा 2 की बहुत बिसबरी से इंतिजार कर रहे हैं उनके लिए ये बात है कि ये गाना जब भी आएगा ये लहंगा लखनुवा 1 से जादा पॉपुलर होगा क्योंकि इस गाने का इंतिजार सभी कर रहे हैं और इस गाने की हिरोईन तिरिशाकर मधू हो सकती है क्योंकि आजकल उनकी डिमांड भूचपुरी इंडस्ट्री में कुछ जादा ही है और वो जिस गाने में होती है आपको तो कह दे वो गाना सुपर डूपर हिट हो जाता है इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि राकेश मिश्रा जिन्होंने कभी आज तक 100 मिलियन का आकडा क्रोस नहीं किया था उन्होंने पहली बार 100 मिलियन का आकडा क्रोस किया और साथ ही सबसे बड़ी बात नील कमल सिंग के लिए जिन्होंने कभी भी 50 मिलियन का आकड़ा क्रॉस ने किया था उनके भी गाने में त्रिशाकर मधू है और वो गाना लाइकातो के पापा पापा कह था ये वाले गाने ने भी 50 मिलियन व्यूस क्रॉस किया है महस तीन हफ्तों में तो त्रिशाकर मधू की डिमांड आज कल भूचपुरी इंडस्ट्री में है तो हो सकता है लहंगा लखनुवा टू में आपको त्रिशाकर मधू और खेसारी की जोड़ी देखने को मिले भूचपुरी जगत की होट और मसालेदार कॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब कर दाब बिल्कुल ना भूलिए